नमस्कार, मैं हूं आयुष कुमार और आप देख रहे हैं 11 स्पेशल। विधानसभा चुनाव को लेकर सियासी सरगर्मी बढ़ गई है। सभी राजनीतिक पार्टियां रणनीति बनाने में जुट गई है। दिल्ली में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सोनिया गांधी और सुनीता केजरीवाल से मुलाकात की। दूसरी ओर Jharkhand बीजेपी के चुनाव प्रभारी और केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंह चौहान रविवार को फिर रांची आ रहे हैं। देखिए रिपोर्ट। विधानसभा चुनाव को लेकर बढ़ी सरगर्मी, रणनीति बनाने में जुटी राजनीतिक पार्टियां। दिल्ली में सोनिया गांधी से मिले हेमंत सोरेन, रविवार को रांची आएंगे शिवराज सिंह चौहान। Jharkhand में विधानसभा चुनाव को लेकर सरगर्मी बढ़ गई है। चुनाव आयोग की टीम के दौरे के बाद राजनीतिक हलचल बढ़ी है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने दिल्ली में सोनिया गांधी से मुलाकात की, साथ ही दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल की पत्नी सुनीता केजरीवाल से भी मुलाकात की। इस दौरान कल्पना सोरेन और आम आदमी पार्टी सांसद संजय सिंह भी मौजूद रहे। इस दौरान कई राजनीतिक मुद्दों पर चर्चा हुई। हालांकि मुख्यमंत्री ने कहा कि सोनिया गांधी से विधानसभा चुनाव को लेकर फिलहाल कोई बात नहीं हुई है।
जेल से बाहर निकलने के बाद
मोबाइल फ्रेम खराब कर रहा है।
मुलाकात नहीं हुई थी, तो ये एक सरकार मुलाकात।
सर, विधानसभा का भी चुनाव आ रहा है अब, तो उस पर कोई चर्चा हुई आपकी?
वो चर्चाएं तो चलती रहेंगी, वो तो बात की बात है।
एक ओर सीएम हेमंत सोरेन ने दिल्ली में कांग्रेस के बड़े नेताओं से मिल रहे हैं, दूसरी ओर रांची में कांग्रेस की अहम बैठक हुई, जिसमें विधानसभा चुनाव से पहले बुद्धिजीवियों के बीच जाने और सम्मेलन का आयोजन करने का फैसला लिया गया।
समाज में विभिन्न तरह की समस्याएं हैं जो उनको चाहिए, उस पर एक जो इंटेलेक्चुअल्स हैं, जो सामाजिक सोशल सर्विस में लोग हैं, समाज सेवा में रहते हैं, उनसे एक पूरा मंतव्य लिया जाए कि कैसे क्या आगे बढ़ के हम लोग करें ताकि जो आने वाले समय में उनके समाज का उत्थान हो, उस पर जो समस्याएं हैं उसका समाधान हो।
Jharkhand में समय से पहले विधानसभा चुनाव के आसार हैं। पतरातू में मतदाता पुनरीक्षण कार्य को लेकर चुनाव आयोग की समीक्षा बैठक हुई थी। इस दौरान ये साफ हो गया था कि अब की बार 5 से कम चरणों में Jharkhand विधानसभा का चुनाव होगा। ऐसे में सत्ताधारी के साथ विपक्ष भी संगठन की मजबूती में जुट गया है। अभिनंदन समारोह और विजय संकल्प सभा के जरिए बीजेपी अपने कार्यकर्ताओं का उत्साह बढ़ाने में जुटा है। कांके विधानसभा क्षेत्र में आयोजित कार्यक्रम में नेता प्रतिपक्ष अमर बाउरी और रक्षा राज्य मंत्री संजय सेठ शामिल हुए, जबकि धनबाद के सिंदरी विधानसभा क्षेत्र में बीजेपी का अभिनंदन और विजय संकल्प सभा का आयोजन किया गया, जिसमें सांसद ढुल्लू महतो शामिल हुए। वहीं 14 जुलाई यानी रविवार को Jharkhand बीजेपी के चुनाव प्रभारी शिवराज सिंह चौहान एक बार फिर रांची आ रहे हैं। शिवराज सिंह चौहान खिजरी विधानसभा क्षेत्र में आयोजित अभिनंदन समारोह में शामिल होंगे।
ढुल्लू महतो ने दावा किया है कि अब की बार Jharkhand में भी एनडीए की सरकार बनेगी।
प्यार, स्नेह, आशीर्वाद भारतीय जनता पार्टी के प्रति बना हुआ है और मुझे पूरा विश्वास है कि जिस तरह से इस लोकसभा चुनाव में 14 सीट में 9 सीट हम लोग एनडीए गठबंधन के द्वारा हम लोग चुनाव जीते और लगभग 52 विधानसभा क्षेत्रों में हम लोग बढ़त बनाए, मतलब 50,000 से अधिक मतों से हम लोग लीड किए हैं। और इस आने वाला विधानसभा चुनाव में हम लोग फुल बहुमत में सरकार बनाने जा रहे हैं। बाबूलाल मरांडी जी को मुख्यमंत्री हम लोग बनाएंगे और इस राज्य को विकास के क्षेत्र में आगे बढ़ाएंगे।
कल 14 तारीख को वो पुनः एक दिवसीय दौरे पर Jharkhand आ रहे हैं। और अभी जो हमारा कार्यकर्ता सम्मान और विधानसभा स्तरीय जो विजय संकल्प सभा आयोजित हो रही है सभी विधानसभाओं में, क्षेत्रों में, उस दृष्टि से खिजरी विधानसभा क्षेत्र की जनसभा को, संकल्प सभा को संबोधित करेंगे।
इधर बीजेपी के सहयोगी आजसू और जेडीयू भी पार्टी संगठन की मजबूती में जुट गया है। रांची में पूर्व आईएएस अधिकारी राजीव कुमार ने सुदेश महतो की मौजूदगी में आजसू का दामन थामा, जबकि जेडीयू प्रदेश कार्य समिति की बैठक में प्रत्याशियों के चयन और एनडीए से सीटों के तालमेल बनाने के लिए खीरू महतो को अधिकृत किया गया।
सरकारें तो बनती है लेकिन सरकार रिजल्ट नहीं दे पाती है, अंततः लोगों को निराशा होती है। हम ऐसी सरकार चाहते हैं जो लोगों को परिणाम दे और लोगों को निराश ना होना पड़े। इसलिए ये पूरी एक टीम हमारी तैयार हो रही है। अलग अलग क्षेत्र से जो प्रभावी लोग, अनुभवी लोगों का जुटान पार्टी के पक्ष में है। मैं।
और हम लोगों का चयन भी करने का आदेश हुआ ऊपर से कि एनडीए गठबंधन में कहां से लड़ना है, उसकी सूची लेकर आप प्रदेश में राष्ट्रीय स्तर पर 15 जुलाई तक है सब मिल जाना चाहिए। इसी कार्यक्रम में हम लोग बैठे हैं और सभी जिला अध्यक्ष यहाँ उपस्थित हैं। जिला अध्यक्षों ने अपना अपना सूची भी जारी दिया है और हम लोग भी अध्ययन कर रहे हैं और पहले से भी हम लोग को जानकारी कहाँ कहाँ हम लोग को लड़ना चाहिए।
5 जनवरी तक Jharkhand में नई विधानसभा का गठन होना है, लेकिन अटकलें लगाई जा रही हैं कि महाराष्ट्र और हरियाणा के साथ ही Jharkhand में चुनाव कराए जा सकते हैं। ऐसे में Jharkhand में सियासी सरगर्मी बढ़ गई है। चुनाव की रणनीति बनाने में सियासी दल जुट गए हैं। News11 Bharat के लिए दिल्ली से अमर और धनबाद से अरुण वर्णवाल के साथ रांची से चंदन, सत्यव्रत, विपिन और राजेश कुमार की रिपोर्ट। तो Jharkhand में विधानसभा चुनाव की सुगबुगाहट तेज हो गई है। धीरे धीरे तमाम राजनीतिक पार्टियां तैयारियों में जुट गई है। बैठकों का दौर जारी है, जहां एक तरफ मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन दिल्ली जाकर सोनिया गांधी से मुलाकात करते हैं, सुनीता केजरीवाल से मुलाकात करते हैं, वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस की भी अहम बैठक रांची में होती है और लगातार बीजेपी विधानसभा चुनाव को लेकर रेस नजर आ रही है। शिवराज सिंह चौहान जो Jharkhand बीजेपी के चुनाव प्रभारी हैं, वो 14 जुलाई यानी कि रविवार को रांची आ रहे हैं।
शिवराज सिंह चौहान कार्यकर्ताओं के साथ बैठक करेंगे और साथ ही खिजरी में आयोजित कार्यकर्ता अभिनंदन समारोह में शामिल होंगे। धीरे धीरे अब विधानसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियां रेस हो रही है, लेकिन सवाल यह है कि सुगबुगाहट जो तेज है, जो कयास लगाए जा रहे हैं कि फिलहाल Jharkhand में समय से पूर्व चुनाव हो सकते हैं, ऐसे में सवाल यह है कि कौन सी पार्टी कितनी तैयार है। इस पर बात करने के लिए हमारा पैनल हमारे साथ जुड़ चुका है। हम अपने पैनल से परिचय करवा दें आपका। कमाल खान जी हमारे साथ बीजेपी से जुड़ चुके हैं, हमारे साथ विनय सिन्हा दीपू जी कांग्रेस से जुड़ चुके हैं और हमारे साथ अरुण वर्मा जी जेएमएम से जुड़ चुके हैं। आप तीनों मेहमानों का बहुत स्वागत है News11 Bharat में। सबसे पहला सवाल हम लेना चाहेंगे अरुण वर्मा जी से, जो कि जेएमएम से है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन दिल्ली पहुंचते हैं, सोनिया गांधी से मुलाकात करते हैं। हालांकि मुख्यमंत्री ने कहा है कि विधानसभा चुनाव को लेकर कोई बातचीत नहीं हुई, लेकिन ये कहा कि राजनीतिक हालात पर जरूर चर्चा हुई है। क्या विधानसभा चुनाव को लेकर तैयारी तेज हो गई है?
देखिए, ये तो शिष्टाचार मुलाकात है।
जी
सीएम बनने के बाद माननीय मुख्यमंत्री जी दिल्ली प्रवास उनका हुआ, शिष्टाचार के नाते वो मिले। माननीय मैडम सोनिया गांधी से भी उनकी मुलाकात हुई, सुनीता केजरीवाल जी से भी मिले। और रहा सवाल चुनाव का, तो चुनाव तो देखिए जब भी कहो, हम लोग तो चुनाव से भागने वाले लोग नहीं है। चुनाव जब हो, चुनाव जनता लड़ती है, नेता लड़ते हैं, कार्यकर्ता तो बाद में और नेता बाद में चुनाव लड़ते हैं, जनता पहले चुनाव लड़ती है। जो जनता के जनहित के मुद्दों को लेकर आगे चलती है, जनता उन्हीं को चुनती है। आज भी आप देखें 13 विधानसभा के उपचुनाव का नतीजों में आपने देख लिया, बीजेपी का करीब करीब सुपड़ा साफ हो गया।
जी
तो जनहित के मुद्दों की बात करना होगा। हम लोग देखिए, चुनाव लोग तो चुनाव आते हैं तब चुनाव की तैयारी करते हैं, पर हम लोग हमेशा जनता के बीच में रहते हैं, जनता के सेवा में तत्पर रहते हैं और उनके सेवा भाव से हम लोग लगे रहते हैं। तो जब सेवा की भावना से हम लोग प्यार करते हैं तो जनता भी उनका इनाम, राजनीतिक दल कोई भी राजनीतिक दल हो, जो जनता के हित के लिए कार्य करेगी, जनता उनके साथ में निश्चित रूप से खड़ा रहती है। और ये सब तो आप अभी उपचुनाव में भी आपने देखा, इससे पहले Jharkhand विधानसभा के भी बहुत सारे उपचुनाव हुए।
जी
अभी आप देख लीजिए, 400 पार, 400 पार, 400 पार, ऐसा ढोल बजा रहे थे कि लग रहा था कि 400 ने 500 पार हो जाएगा, पर क्या हुआ, 240 में आ गई बीजेपी। खुद का बहुमत भी नहीं हुआ। बैसाखी के सहारे बीजेपी की सरकार चल रही है। चंद्रबाबू नायडू और ये क्या बोलते हैं नीतीश कुमार जी के भरोसे में सब बैसाखी में सरकार है।
नीतीश कुमार।
तो अब लंगड़ी सरकार बनने के बाद बीजेपी के लोगों को एहसास हो गया कि अब जाति धर्म का मुद्दा चलेगा नहीं, मंदिर मस्जिद चलेगा नहीं, तो क्या करें। तब एक मुद्दा Jharkhand में निकाल के ले आए क्या कि डेमोग्राफी बदल रही है, अब तो घुसपैठ हो रहा है बांग्लादेशी। अरे भैया, घुसपैठ हो रहा है तो उसके लिए जिम्मेवारी जवाबदेही किसकी है?
जी
हम लोग कोई देश का प्रधानमंत्री की कुर्सी में आसीन हम लोग थोड़े ना है, ना हम लोग गृह मंत्री है, ना रक्षा मंत्री है। बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स से लेकर सारा कुछ आपके अधीन है। तो अगर घुसपैठ हो रही है तो ये आपकी नाकामी है।
पर क्या बोले, परसों दिन हम देखे अखबार में अमर बावरी आयातित नेता। देखिए हम लोग चुनाव कैसे जीतेंगे आपको बता दे रहे हैं। हम लोग को नेता कार्यकर्ता का मनोबल बढ़ा हुआ है, हम लोग अपने नेता कार्यकर्ता को मान सम्मान देते हैं। अब आप देख लीजिए बीजेपी के बेचारे देवतुल्य कार्यकर्ता और नेता टुकुर टुकुर ताकते रह गए, जेबीएम से आए अमर बावरी प्रतिपक्ष के नेता बन गए। उसी तरह से दल बदल करके आए बाबूलाल मरांडी मुख्यमंत्री के चेहरा बन गए। लगता है बीजेपी में कोई है ही नहीं, समर्पित नेता कार्यकर्ता का घोर अभाव लगता है। उसी तरह से संजय सेठ से लेकर दीपक प्रकाश से लेकर सारा नेता को गिन लीजिए आप। इन लोगों को अपने पार्टी, अपने दल, अपने नेता, अपने कार्यकर्ता के ऊपर भरोसा नहीं है। तो जब बीजेपी के लोगों को अपने नेता, अपने कार्यकर्ता, अपने दल के ऊपर भरोसा नहीं है, तो वो कार्यकर्ता इनके लिए क्यों काम करेंगे, क्या मदद करेंगे। अभी अमर बावरी जी के ऊपर बोल रहे थे, 2011 में जनगणना हुई, 2011 के बाद तो 10-10 साल में जनगणना होती है, तो 2011 के बाद 2021-22 में जनगणना होनी थी, कोविड के कारण नहीं हो पाई।
जी जी बिल्कुल ठीक है।
तो अमर बावरी जी क्या बोलते हैं और बाबूलाल जी भी उनके साथ में सुर में सुर मिला के बोलते हैं कि 26% की आबादी घट के 20% आदिवासियों की हो गई। अरे भैया, जब जनगणना ही नहीं हुई तो आप ये आंकड़ा कहां से निकाल के लाए? अमर बावरी जी और बाबूलाल मरांडी जी खुद घर घर गए थे क्या जनगणना करने के लिए? तो पब्लिक को देखिए, अब हिंदू मुस्लिम चला नहीं, मंदिर मस्जिद चला नहीं, तो अब ये लोग फिराक में है कि मुस्लिम और आदिवासियों को लड़वा दे जनसंख्या के नाम में, डेमोग्राफी के नाम में अपनी नाकामियों। अरे भैया, अगर घुसपैठ हो रहा है तो उसके जिम्मेवार आप लोग हैं, आप लोग।
चलिए, बिल्कुल अरुण जी, आपने गंभीर आरोप लगाए हैं बीजेपी पर। हम कमाल खान जी के पास जाते हैं। कमाल खान जी, आप लोग कहते हैं कि हम चौबीसों घंटे 365 दिन चुनावी मोड में रहते हैं। ठीक है, चुनावी तैयारियां आपकी दिख भी रही है, शिवराज सिंह चौहान आ रहे हैं, फिर हिमंता बिस्वा शर्मा आने वाले हैं, 20 तारीख को गृह मंत्री अमित शाह आने वाले हैं। लेकिन गंभीर आरोप जो आप पर लगते हैं ये कि फिलहाल बीजेपी लड़वाना चाह रही है। आपने सुना अरुण वर्मा जी जो कि जेएमएम से, उन्होंने कह दिया कि लगातार 400 पार 400 पार का नारा लोकसभा चुनाव में लग रहा था, लेकिन आंकड़े सबके सामने हैं और आज जो निर्णय उपचुनाव क्या है उसका भी हवाला दिया गया है। बीजेपी कितनी तैयार है और इन सवालों का क्या जवाब है?
देखिए, अपने मियाँ मिट्ठू बन रहे हैं महागठबंधन के नेता। हम एनडीए, चूँकि कोई चुनाव के बाद हम लोग का अलायंस नहीं हुआ है, एनडीए का अलायंस बहुत पुराना है, आज से नहीं।
जी
आपका जिसको माननीय आडवाणी जी, अटल जी ने एनडीए खड़ा किया, उस समय से आपका हम लोग मिलकर चुनाव लड़े और एनडीए को पूर्ण बहुमत 240 तो भारतीय जनता पार्टी को अकेले आई, उसमें इनके गठबंधन के मिलाकर भी हमारे साथ भी जितना हमारी सीट आई है नहीं है, और उसके बाद हमारा एनडीए को मिलाकर 292 सीट है।
जी जी
तो हम कैसे आपका अपने ताल, इन लोग अपने मियाँ मिट्ठू बन रहे हैं, कैसे बन रहे हैं पहले बताइए तो कि हमारा बहुमत के लिए कितना चाहिए? 272 चाहिए।
जी
हम 292 सीट जीत कर आए हैं, जीत कर आए हैं।
जी।
और जहां तक आपका Jharkhand का है तो Jharkhand में आपका इतना ताल ठोक रहे हैं। जब उपचुनाव हुआ तो रामगढ़ तो आपका कांग्रेस पार्टी की थी, जीती हुई। जब उपचुनाव हुआ तो हम आपका जीत गए वहां।
लेकिन अगर 5 में से 4 उपचुनाव के रिजल्ट को देखें तो आपके फेवर में नहीं रही है जो परिणाम आए।
नहीं, तो पांच पांच में मैं नहीं कह रहा हूं, क्योंकि सब तो सीट इन्हीं का था, इनके लोग आपका एक्सपायर किए।
जी जी।
और फिर ये देखिए, इसको जनरल चुनाव उपचुनाव को नहीं देखा जाना चाहिए, क्योंकि ये आपका जो जहां है आपका नेता अच्छा, उसको देखकर आपका वोट दे।
जी बिल्कुल।
मेन चुनाव जो जनरल होता है, चाहे विधानसभा हो या लोकसभा हो, उसका मापदंड देखना चाहिए।
जी बिल्कुल।
तो उस मापदंड में 292 हमारा सीट आया है।
जी सही बात।
और जहां तक विधानसभा कर देखें चुनाव, तो आंध्र प्रदेश में हमारी सरकार बनी, अरुणाचल में हम पूर्ण बहुमत के साथ अकेले आए, उड़ीसा में हमारी पार्टी का कभी भी आपकी सरकार नहीं रही है, हम आपका पूर्ण बहुमत से 2-3 से आपका जीते, वहां सबका सफाया हो गया।
जी।
21 सीट में 20 लोकसभा सीट हम उड़ीसा में जीत कर आए और अपना ताल ठोके नहीं। मैं बहुत नम्र निवेदन वर्मा जी से कहना चाहता हूं कि अपना इतना ताल ठोके ठीक है, आपकी पार्टी है, आप अपने पार्टी के पक्ष में जरूर बोलेंगे, लेकिन याद रखिएगा अक्टूबर में चुनाव हो या नवंबर या दिसंबर में चुनाव हो, आप जाने वाले हैं और हम लोग आने वाले हैं।
जी जी। चलिए।
महागठबंधन जाने वाली है और भारतीय जनता पार्टी यानी एनडीए गठबंधन Jharkhand में आने वाली है। आने वाली इसलिए है कि इतना मापदंड आपका भ्रष्टाचार का होने के बाद हर चीज का कोई भी पैमाना नहीं है कि जहां बालू हो गया घोटाला, माइंस घोटाला, नौकरी घोटाला, बगैर घोटाले का कोई भी काम नहीं हो रहा है Jharkhand में और जनता देख रही है। इसलिए मैं कहना चाहता हूं कि हम लोग कि 2/3 बहुमत से इस बार Jharkhand में जीतेंगे। जनता मन में जहां तक काम का है, <coughs> लोकसभा चुनाव के बाद सारे विधानसभा में हमारे अभिनंदन और वोटरों का आपका आभार हम लोग व्यक्त करते जा रहे हैं।
जी
और 20 तारीख को, 20 जुलाई को महा आपका बहुत है, हम लोग उसको विस्तारित नाम दिए हैं कार्य समिति का, बहुत है कि मोराबादी मैदान में होने जा रहा है और उसमें से कोई केंद्र से बड़े नेता हमारे आपके भी आएंगे और माननीय शिवराज सिंह चौहान जी और विश्वा जी, वो तो मेरा चुनाव के प्रभारी ही हैं और वो आपका इतना गति देंगे अभी से देख रहे हैं, मंत्री रहने के बाद भी, मुख्यमंत्री रहने के बाद भी दोनों नेता निरंतर रूप से Jharkhand का प्रवास कर रहे हैं और यहाँ के कार्यकर्ताओं को ऊर्जा देने का काम कर रहे हैं।
जी जी बिल्कुल। चलिए कमाल खान जी, तो पूरी तरह से तैयारी तेज हो गई है बीजेपी की, गंभीर आरोप लगे हैं और आश्वस्त भी हैं विनय सिन्हा दीपू जी, कमाल खान जी कि आप लोगों का सफाया करेंगे ये लोग और केंद्र से जो इनके बड़े दिग्गज नेता आ रहे हैं वो दम भरेंगे कार्यकर्ताओं में, उन्हें मजबूती मिलेगी।
ठीक है।
लेकिन भ्रष्टाचार का आरोप लगाते हुए आप लोगों को कहा गया है कि जो मापदंड आप लोगों ने सेट किए हैं उससे आप लोग कमजोर हो गए हैं।
देखिए, बहुत बहुत धन्यवाद इनका। मैं इस इशू, हमको लगा कि इलेक्शन पे है, भ्रष्टाचार के इशू पे नहीं आ रहे।
जी।
Jharkhand की जनता को इनको जवाब देना होगा और यहाँ के युवाओं को भी जवाब देना होगा कि व्यापम घोटाला का जो सूत्रधार था वो कौन था।
हम्म हम्म
मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री, अभी केंद्रीय मंत्री, जिस पर आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ने आरोप लगाया था, ट्विटर पे ट्वीट किया था और इलेक्शन में भाषण दिया था असम के मुख्यमंत्री पर, उनको फिर अपने पार्टी में लेकर के मुख्यमंत्री।
जी।
तो भ्रष्टाचार की बात कौन करेगा?
हम्म
भारतीय जनता पार्टी को नैतिक अधिकार नहीं है भ्रष्टाचार पर बात करने के लिए। जितना देश के सबसे बड़ा भ्रष्टाचारी इन पे इन लोगों ने आरोपित किया था, हम नहीं जानते वो थे कि नहीं थे, इन लोगों ने भी आरोप लगाया था, वो आज भारतीय जनता पार्टी में है और भारतीय जनता पार्टी के सम्मानित नेता है।
हम्म
ठीक अरुण जी ने बोला कि जितना आयातित नेता है उनको आप मुक्त दे दिए, वर्कर चेहरा देखते रह गए।
जी
Jharkhand में भी वही स्थिति है।
जी बिल्कुल, इस पर तो जवाब लेंगे।
आप शुरू से देख लीजिए, अब टॉप से लेकर के आ जाइए, जितने सांसद बने हैं आप उठा के एक बार देख लीजिए, उसमें दो चार छोड़ दीजिए तो सब बाहर से लाए हुए आपको जीते हैं इलेक्शन।
जी। हम्म
ये उनका पर्सनल मामला है, वो किसको लाएंगे, किसको जिताएंगे, किसको तोड़ेंगे, उनका यही नीति है।
जी।
Jharkhand के इशू पर इनका बोलने का कोई नैतिक अधिकार नहीं है।
हम्म
आप क्या करेंगे क्या नहीं, आपको भी Jharkhand की जनता ने बहुत सम्मान दिया, आपको 5 साल चलाने का इसके पूर्व में भी दिया, उसके पूर्व में भी बहुत सारे दिए। Jharkhand बनने के बाद भी आपको सत्ता सौंपी गई। आदरणीय शिबू सोरेन जी ने Jharkhand के लड़ाई को लड़ा, Jharkhand आंदोलन को एक मुकाम तक पहुंचाया कि Jharkhand अलग राज्य की स्थापना हुई।
जी।
आपने क्या किया? आपने अपना मुख्यमंत्री बना दिया।
हम्म
बनाने के बाद में वहां से जो स्टार्ट हुआ आप देख लीजिए क्या हुआ। मेरा कहने का तात्पर्य है कि आप किस चीज पर बात करें, युवाओं के रोजगार की बात करें, आपने क्या किया अपने कार्यकाल में युवा के रोजगार के?
हम्म
आपने भ्रष्टाचार को रोकने के लिए क्या, जो बेस तैयार हुआ अगर भ्रष्टाचार की बात करें, वो भारतीय जनता पार्टी ने तैयार किया।
हम्म
हाथी उड़ाया, जो IAS अफसर अभी जेल में है उनका खूंटी का पूरा, किसके समय में ये सब हुआ? अरे फिर सरजू राय जी ने डोंडा थाना में पेपर में देखा, मैनहट जो था मामला उसमें उन्होंने फिर केस दर्ज किया।
जी। जी।
तो वो किसके कार्यकाल का भ्रष्टाचार, किस चीज पे आप बात कर रहे हैं? आप ये बताइए कि भारतीय जनता पार्टी क्या लेके मुंह जाएगी Jharkhand की जनता के पास कि हमारा 10 साल का शासन रहा है, हम Jharkhand के लिए एक पैकेज लाया है, विकास के लिए मेरा पैकेज है, हम ये योजना लाए हैं कि Jharkhand में ये विकास। आप कुछ तो बताइएगा ना, आप किस मुद्दे पे जाइएगा?
हम्म
क्या झूठ फरेब के मुद्दे पे जाइएगा? नहीं, हमारी गठबंधन की सरकार अपनी योजनाओं को लेकर के गए, हेमंत सोरेन के नेतृत्व पे गए हैं, हम कांग्रेस नेतृत्व पे गए हैं, राहुल जी के नेतृत्व में यहाँ चुनाव लड़े हैं। गठबंधन पूरी अपनी एक तरीके से एक मुश्त होकर करके अपनी योजनाओं को लेकर के लोग पहुंच जाए। 15,000 नियुक्ति पत्र बांटे, आप तो
जी। 1500
मतलब
यहां से नियुक्ति पत्र बांटे थे जब हाथी उड़ाए थे तो 2,000 और 3,000 रुपया बेंगलोर में दे रहे थे, गार्ड की नौकरी दे रहे थे।
कितना? 15,000, 15,000 है।
1500 विनय जी, 1500 नियुक्ति पत्र का वितरण।
अच्छा सॉरी।
जी
तो मेरा ये कहना है कि आपने जो नियुक्ति पत्र बांटे थे बेंगलोर से लोग आए थे, आते थे, हम लोग पास भी आते थे, हम लोग संगठन के लोग हैं कि हम वहां 3,000 और 5,000 रुपए की नौकरी करें फिर वापस आ गए। तो ऐसी नियुक्ति पत्र हम लोग नहीं बांटते। हम जो हमारा आधार है, हमने जो वादे किए थे, हमने सारे चीज के वो पूरा करने का प्रयास जारी है और हम पूरा करेंगे। विकास का एक एक चीज जो बोले थे वो मैं पूरा कर रहे हैं, हम लोग पूरा कर रहे हैं।
चलिए चलिए
आप रह गई संगठन पे आते हैं, हम कांग्रेस पार्टी के संगठनकर्ता के रूप में हम आपके पास बैठे हैं, हम पार्टी का आपके सामने पक्ष रखें।
जी बिल्कुल।
तो आप देखे होंगे कि हमारा जिला लेवल हो या प्रदेश के हमारे आदरणीय राजेश ठाकुर जी हो, लगातार बैठे। अभी किसान सम्मेलन हुआ 3 दिन पहले, आज हमारा पूरा ST SC OBC की बैठक की जो उनके प्रमुख लोग उनके साथ।
नहीं, बीच में मैं आपको टूक एक सवाल करना चाहूंगा। देखिए, और ये आपके कार्यकर्ता ही सवाल करते हैं क्योंकि हमारे पास ये सवाल आए हैं। बीजेपी भी चूंकि देखिए नेशनल पार्टी है, बीजेपी की अगर कोई बैठक होती है खास करके Jharkhand को लेकर तो Jharkhand में होती है, और आप लोगों पर सवाल ये उठता है कि जब भी Jharkhand को लेकर बैठक करना होता है, Jharkhand कांग्रेस के नेता दिल्ली जाते हैं, दिल्ली में बैठक होती है। यह सवाल का जवाब दे दे विनय जी।
क्या राष्ट्रीय अध्यक्ष के साथ जब बैठक होगी तो बार बार यहाँ आएंगे कि राष्ट्रीय अध्यक्ष पर जाके हमारे शीर्षस्थ नेता कांग्रेस के जाके, वो मेरी रणनीति, वो हमारी रणनीति है, वो रणनीति हम आपके सामने या पेपर में न्यूज देकर के तो नहीं ना करेंगे, वो हमारी रणनीति है, वो हमारी रणनीति है, वो रणनीति को मैं आपके सामने डिस्कस नहीं कर सकता।
जी नहीं, ये आपके कार्यकर्ताओं का ही सवाल है। जी जी नहीं नहीं नहीं, वो तो आपकी रणनीति जी नहीं कर, बिल्कुल नहीं
लेकिन हमारे यहाँ सारे हमारे गुलाम अहमद मीर साहब लगातार यहाँ बैठ रहे हैं, सब चीज में आपने सरकार बनने से लेकर के उसके पहले मीटिंग में, उसके बाद में, हर चीज में, और डेली हमारे यहाँ के जो सम्मानित अध्यक्ष है उनके साथ तालमेल, और बहुत अंदर अंदर हम लोग का काम भी चल रहा है। कुछ बैठकें आप लोग, और हर न्यूज तो आप लोग तक पहुंचती है।
जी जी बिल्कुल।
कांग्रेस पार्टी बैठी हुई नहीं है, इलेक्शन जिस दिन खत्म हुआ उसके तीसरे दिन से हम लोग काम चालू कर दिए। तो इसलिए संगठन के मामले में हम लोग पूर्ण मजबूत है, और इलेक्शन लड़ने के लिए आप आज करा ले, अक्टूबर में करा ले, दिसंबर में, हम पूरे।
चलिए, गठबंधन में आपके सहयोगी है जेएमएम और विधानसभा में बड़े भाई की भूमिका में थे, तो हम सवाल का जवाब ले लेते हैं अरुण जी से। अरुण जी देखिए, जब सवाल का जिक्र हुआ कि विधानसभा चुनाव को लेकर जेएमएम कितनी तैयार है, आप लोगों ने कहा हम तैयार हैं, लेकिन फिर जब बयान आने लगे कि हमने एक ब्लूप्रिंट तैयार किया है, एक कह सकते हैं कि सूची हमने तैयार किया है कि इस समय पर इस काम को पूरा करना है, वो काम को पूरा करने में हमें समय लगेगा। और खास करके आपने त्योहारों का हवाला दिया आपके नेताओं ने कि अभी चुनाव कराना अच्छा नहीं होगा। जहां एक तरफ आप लोग कहते हैं हम चुनाव के लिए तैयार हैं, दूसरी तरफ त्योहारों का हवाला, काम का हवाला, अगर जल्दी चुनाव होती है तो क्या दिक्कत है?
वो तो बताना होगा चुनाव आयोग को ना कि आपातकाल लागू हो गई है, क्या मजबूरी है, क्यों जल्दी चुनाव कराना जरूरी है।
जी
जब हमेशा नियत समय में चुनाव होते आया तो इस वक्त चुनाव पहले करवाने का औचित्य क्या है?
जी
देखिए औचित्य समझिए, हरियाणा में इनकी हालत बहुत पतली है बीजेपी की, और महाराष्ट्र में भी वही, अभी लोकसभा चुनाव में भी रिजल्ट में आप लोगों ने देखा। ये लोग जान रहे हैं जम्मू कश्मीर में भी विधानसभा चुनाव होनी है कि अक्टूबर में इन तीनों राज्यों में चुनाव होना, उसके बाद Jharkhand में चुनाव होते हैं, हमेशा से आई है, ये कोई आज पहली बार नहीं है।
जी
तो ये लोग जान रहे हैं कि हरियाणा, उसके बाद महाराष्ट्र और जम्मू कश्मीर में बहुत बुरी तरह से इन लोगों को पराजय वहां पर मिलने जा रही है। तो वो पराजय झेलने के बाद अगर ये लोग Jharkhand विधानसभा चुनाव में आएंगे तो इन लोगों को जमानत जब्त हो जाना है। तो ये उस चीज से बचने का ये लोग प्रयास कर रहे हैं। नहीं तो क्या मजबूरी है, जब हम लोगों को 5 साल के लिए मैंडेट मिला है तो जल्दी क्यों चुनाव करवाने पे आतुर है चुनाव आयोग या बीजेपी के लोग क्यों दबाव बना रहे जल्दी चुनाव करवाने के लिए? नियत समय में चुनाव होने दीजिए ताकि हम लोग जो 5 साल मिला है उसका एक एक पल का सदुपयोग कर पाए। अभी भ्रष्टाचार के बारे में बोल रहे थे, भ्रष्टाचार के बारे में बोल रहे थे, हम लोग को नैतिकता का ज्ञान अभी हम लोग को कमाल खान साहब दिए, अच्छा लगा बहुत।
जी
बंगारू लक्ष्मण जी नाम सुने हैं, भारतीय जनता पार्टी के केंद्रीय अध्यक्ष थे।
जी
तहलका घूस कांड लाइव सारे चैनलों ने देखा, लाइव चैनल में घूस ले रहे थे। इनके एक और नेता दिलीप सिंह जुदेव लाइव चैनल में घूस ले रहे हैं और क्या बोल रहे हैं, पैसा खुदा तो नहीं पर खुदा से कम नहीं। अब उनके पार्टी के लोग हम लोगों को नैतिकता और भ्रष्टाचार के बारे में ज्ञान दे रहे हैं। संजय सेठ जी, एक उत्तर प्रदेश के संजय सेठ जी, ईडी रेड करती है, बीजेपी में चले जाते हैं।
जी
अशोक चौहान, जिनको मोदी जी कहते थे, मोदी जी कहते थे, हम लोग नहीं कहते थे, मोदी साहब कहते थे कि अशोक चौहान जी ने शहीद, मतलब शहीद सैनिक के विधवा को मिलने वाले जमीन को भी घोटाला कर दिया।
जी
वो अशोक चौहान जी अभी बीजेपी में है। सुजान चौधरी ईडी रेड करती है, बीजेपी में चले जाते हैं। दिगंबर कामत ईडी रेड करती है, बीजेपी में चले जाते हैं। भ्रष्टाचारी गिनवा रहे, गिनते जाइए। उसके बाद जिनको बीजेपी के नेता बोलते थे भाग मुकुल भाग, मुकुल राय ऐसा भागे कि सीधे बीजेपी में आ गए।
बिल्कुल मुकुल राय जी जी।
अब बीजेपी में आ गए, सारा कार्रवाई अभी बंद हो गई है, अभी वो राजा हरिश्चंद्र हो गए हैं। उसी तरह इन लोगों का एक बड़ा मतलब धर्मेंद्र का डायलॉग देते थे शोले फिल्म का, अजीत पवार चक्की पीसिंग। कहाँ अजीत पवार चक्की पीस रहे हैं? हम लोग तो आरोप लगाते नहीं थे। उस अजीत पवार को अभी इन्होंने उप मुख्यमंत्री महाराष्ट्र में बना के रखा हुआ है। तो छगन भुजबल, नारायण राणे, हसन मुशरिफ, और यहां भी Jharkhand में देख लीजिए, मधु कोड़ा के ऊपर आरोप लगाते थे उनको और उनकी पत्नी को भी ले लिए। ये चलिए उनकी वाइफ को लिए।
नहीं, मधु कोड़ा के नहीं। जी
अब आप भानु प्रताप शाही के ऊपर आरोप लगाते थे, बीजेपी के लोग ही आरोप लगाते थे, उनको भी ले लिए बीजेपी में।
जी बिल्कुल
शशि भूषण मेहता जी, ढुल्लू महतो जी, आज भी उनके ऊपर एफआईआर किसी मामला में देखे दर्ज हुआ। और उसके बाद अभी आप देखिए, जिनको बुकलेट जारी करके भ्रष्टाचारी बताते थे बीजेपी के लोग, हेमंत विश्व शर्मा, उनको Jharkhand का उप प्रभारी बनाए हुए हैं।
जी
व्यापम घोटाले वाले शिवराज मामा को, मामा जी जो उनको प्रभारी बनाए हुए हैं और हम लोग को भ्रष्टाचार में ज्ञान दिए जा रहे हैं।
जी
अरे भैया, भ्रष्टाचार के बारे में हम लोग को मत बताइए, हम लोग ज्ञान मत दीजिए। आप हम लोग अभी देखें, रघुवर दास जी का सपुत्र का कारनामा भी आप लोगों ने देखा होगा।
जी
लग्जरी गाड़ी वो मांगे, वहां के स्टाफ नहीं भेज पाए। महामहिम का कार्यक्रम था पुरी में रथ यात्रा के दौरान, तो लग्जरी कार उनको नहीं मिली, तो रघुवर दास जी के पुत्र ने, गवर्नर के पुत्र ने वहां पे जूते से पीटा, अपना जूता को भी चटवाना। अच्छा, यहाँ पे आप देख लीजिए, केस करने का वो प्रयास कर रहे हैं।
जी
तो ये लोग का नैतिकता किस स्तर पे चला गया है आप देख लीजिए। सीमा पात्रा एक इनकी थी यहाँ पे, आदिवासी महिला मुंह से मलमूत्र साफ करवाती थी, बीजेपी की नेत्री थी। तो ये लोग इसी तरह Jharkhand का आदिवासी, Jharkhand के मूलवासी के लोग फूटी कौड़ी देखना नहीं चाहते हैं, सिर्फ ऊपर ऊपर से आदिवासी आदिवासी मूलवासी मूलवासी गाना गाते हैं। अरे भैया, इतना आदिवासी मूलवासी से मोहब्बत है तो जो हम लोगों ने स्थानीय नीति बना के भेजा उसे राष्ट्र माननीय गवर्नर साहब से पारित क्यों नहीं करवा देते, क्यों अड़ंगा लगवा के रखे हुए हैं? जो हम लोग यहाँ का आदिवासी मूलवासी हक अधिकार के लिए ओबीसी का आरक्षण बढ़ाने के लिए भेजे हुए हैं, उस ओबीसी का आरक्षण को 14%, देखिए जब माननीय मुख्यमंत्री बने बाबूलाल मरांडी जी, अब बाबूलाल मरांडी जी और सुदेश महतो जी मंत्री थे 2000 में, तो ओबीसी का आरक्षण को इन्होंने 27 से घटा के 14% कर दिया।
जी बिल्कुल, आएंगे कमाल जी। जी
उसे भी बढ़ा के हम लोगों ने फिर से विधानसभा के पटल से 14 से बढ़ा के 27% किया। तो ओबीसी से भी इन लोगों को कोई लगाव नहीं, ओबीसी का नाम में सिर्फ वोट बैंक की राजनीति करते हैं। अगर हम लोग 27% आरक्षण उनका बढ़ाने के लिए भेज दिए हैं गवर्नर महोदय के पास, तो इन लोगों को जाकर रिक्वेस्ट करना था कि यहाँ का आदिवासी, यहाँ के मूलवासी, यहाँ के पिछड़े का हक जो इन लोगों ने खाने का काम किया, घटाने का काम किया, बढ़वाने का प्रयास करना था। तो जनहित का कोई किसी तरह का ना कोई कार्य करेंगे, ना किसी कार्य में सहयोग करेंगे।
जी बिल्कुल। तो Jharkhand में विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान कभी भी हो सकता है और कहा यह भी जा रहा है, कयास ये भी लग रहे हैं कि समय से पूर्व चुनाव हो सकते हैं। अब तमाम राजनीतिक पार्टियां धीरे धीरे तैयारियों में जुट गई है, जेएमएम भी, कांग्रेस भी और बीजेपी भी। जहां एक तरफ बीजेपी ये कह रही है कि हम चौबीसों घंटे चुनावी मोड में रहते हैं, वहीं जेएमएम का कहना है कि हम जनता के बीच रहते हैं तो हमारी तैयारी तब से ही चल रही है। कई गंभीर आरोप ब्रेक से पहले जेएमएम के प्रवक्ता अरुण वर्मा ने बीजेपी पर लगाए, उसका जवाब लेंगे हम। हमारे साथ बीजेपी से कमाल खान साहब जुड़े हुए हैं, हम कमाल खान जी का रुख करेंगे। कमाल खान जी, जब जब सवाल उठते हैं बीजेपी को लेकर, कहा यह जाता है कि बीजेपी एक वॉशिंग मशीन है और खास करके आपके विरोधी दल इस वॉशिंग मशीन शब्द का इस्तेमाल ज्यादा करते हैं। एक जो हमेशा डेटा पेश किया जाता है, 36 नेता बीजेपी में शामिल होते हैं, 24 के ऊपर त्वरित कार्रवाई धीमी हो जाती है। इसको लेकर जवाब दे, लगातार ये सवाल आप पर उठता है।
देखिए, ये सारी चीजें आपका Jharkhand में प्रत्यक्ष रूप से है ना भाई। जो मैं आरोप लगाया वो सत्य है, और सत्य का ये झूठ का आरोप लगाने से, बेबुनियाद आरोप लगाने से ये कहाँ टिकने वाले हैं? नहीं टिकेंगे। ये है साज को आज का है नहीं, काहे नहीं जब इनका सरकार थी, हम लोग भी विपक्ष में रहते थे, काहे नहीं हम लोग पर उंगली उठती थी? क्यों आपका सरकार में रहते भी, आपको याद है कि सरकार में रहते हुए भी, सुन लीजिए ना, जब आपका यूपीए की सरकार थी, माननीय गुरुजी को मुख्यमंत्री का पद क्यों छोड़ना पड़ा, कोयला मंत्रालय का पद क्यों छोड़ना पड़ा?
लेकिन ये बात तो सच है ना कमाल खान जी। जी। हम्म हम्म हम्म
और जहां तक है, दीपू भाई ने कहा कि Jharkhand, तो Jharkhand तो भारतीय जनता पार्टी ने दी है, Jharkhand भारतीय जनता पार्टी दी है और Jharkhand अलग राज्य हमने किया है।
हम्म
इन लोगों का मांग, आपका मांग, कांग्रेस पार्टी ने तो हमेशा इनका लोकसभा में 2/3 बहुमत था, विधानसभा में 2/3 बहुमत था। कांग्रेस पार्टी चाहती, नियत और नीति कांग्रेस पार्टी की ठीक रहती तो कब का अलग राज्य Jharkhand दे सकती थी।
हम्म जी आएंगे।
लेकिन हमेशा कांग्रेस ने Jharkhand के आंदोलन को तोड़ने का काम किया और हम लोगों ने जब कहा कि नहीं, हम Jharkhand अलग राज्य बनाएंगे जब हमारी सरकार केंद्र में बनेगी।
हम्म हम्म
और याद होगा कि माननीय अटल बिहारी वाजपेयी जी जब प्रधानमंत्री बने तो 4 राज्य का इन लोग मांग कि न 9 मन सरसों होगा न राधा नाचेगी, यानी कि उड़ीसा के काट के दे दो, तो मध्य प्रदेश अभी तो छत्तीसगढ़ हो गया वो दे दो, बंगाल के हिस्सा को, न 4 राज्य तैयार।
जी।
हमने कहा कि सबसे अच्छा सरल उपाय है बिहार को 2 हिस्सों में बांटे, Jharkhand का जो क्षेत्र है उसको, और हमने Jharkhand अलग राज्य बनाने का काम किया।
हम्म
हम जो कहते हैं उसको पूरा करते हैं। और जहां तक है सवाल है कि आरोप लगाना, तो तथ्यहीन आरोप लगाने से कहीं टिकने वाला नहीं है।
जी।
कहे नहीं हमारे नेता को जेल में भेज दे रहे, कहे नहीं हम पर आपका ये है, तो झूठा आरोप लगाने से तथ्य
लेकिन हिमंता बिस्वा शर्मा के खिलाफ तो आप लोग ही बयान देते थे।
क्या चीज बयान है तो साबित करने के लिए कहां कहां कहा गया, साबित में तथ्य में नहीं मिलेगा तो क्यों जेल जाएगा कोई, चाहे हम हो, चाहे दीपू जी हो, चाहे अरुण जी हो।
जी जी। हम्म हम्म
तथ्य है, जब हम आप कहते हैं कि विपक्ष में है, उंगलियां उठती है, तो हमारा काम है आरोप लगाने का, आपका काम है कि सत्य साबित करने का।
जी जी आएंगे।
वो सत्य साबित किए नहीं है उनके आपका ये आरोप, तो झूठ में आरोप, अगर वो भी गलत हैं, हम भी गलत हैं, तो जेल के सलाखों में कानून से ऊपर कोई नहीं है।
जी बिल्कुल, ये जुडिशियरी मैटर हो जाता है।
एकदम आपका कानून अपना काम करेगा।
हम्म
अब ईडी हो या सीबीआई हो, हम तोता बनाकर तो नहीं भेजे हैं। यही आपका यूपीए की सरकार में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था।
अब तो जेएमएम ने ईसीआई भी जोड़ दिया है उसमें, कमाल जी।
हाँ नहीं, सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि तोता बना कर रखें, हम कहे तोता? ये दोनों ऑटोनॉमस बॉडी है, वो अपना काम कर रही है, जांच करे अपना ये है। अगर गलत हैं तो वो गलत होंगे तो जेल जाएंगे ही, सजा मिलेगी, और गलत नहीं है तो बरी होंगे। तो ये सच आपका तथ्यहीन कोई आपका आरोप लगाने से सबसे पहले, और जो हमने कहा Jharkhand में, यहाँ तो जांच चल रही है, यहाँ ईडी ने कह दिया 1200 करोड़ रुपया का पत्थर का घोटाला है, कहां कहां से पानी के जहाज में, ये साक्ष्य है।
चलिए आ रहे हैं विनय जी, आप ही के पास आ रहे हैं।
बालू घोटाला हो रहा है, कोयला घोटाला यहाँ हुआ।
चलिए जवाब ले लेते हैं। कमाल जी, आपने गंभीर सवाल उठाए हैं। बार बार बीजेपी के लोग कहते हैं, और कमाल खान जी ने भी अभी कहा विनय जी, कि लगातार झूठ को तथ्य बनाकर, झूठ का सहारा लेकर बीजेपी के खिलाफ या कांग्रेस हो या Jharkhand में जेएमएम हो, आरोप लगाती रहती है। इस पर आप क्या कहेंगे? और साथ ही पत्थर घोटाला, भ्रष्टाचार को लेकर फिर सवाल उठे हैं।
देखिए, फिर भ्रष्टाचार की बात करें तो फिर मैं पुराना राग दहलाना, अब कितना बार एक ही चीज आपके चैनल पे बोलूं, आम जनता समझ की गई है कि भ्रष्टाचार के मसीहा जो है भारतीय जनता पार्टी, जो इनके साथ गया वो भ्रष्टाचारी नहीं है, जो नहीं है वो भ्रष्टाचारी है।
जी नहीं पेप जी
जितने लोगों के आरोप लगाए, क्यों नहीं सीधे? आपको याद होगा कोल घोटाला, कोलगेट घोटाला जो 176,000 करोड़ रुपए का, पूरे कोर्ट ने उसमें सब लोग को बरी कर दी, कहां है?
जी
तो आरोप लगाना, परसेप्शन बनाना, इनका यही काम है, झूठ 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 किसी तरह से आम जनता की फैला देना। और इन्होंने बहुत अच्छा चीज किया, हमको याद दिला दिया, पुराने जमानों में ले गए जब हम लोग युवा कांग्रेस के साथी हुआ करते थे, कार्यकर्ता हुआ करते थे।
जी जी
अलग Jharkhand राज्य के आंदोलन में भारतीय जनता पार्टी का क्या रोल है, हमको ये बता दे। ये वनांचल की मांग करते थे।
जी बिल्कुल
दूसरा, कांग्रेस पार्टी ने क्या खोया क्या पाया मैं आपको बताता हूं। 11 मंत्री थे कंबाइंड बिहार में। हमने लालू जी बोलते थे कि मेरे लाश पे Jharkhand राज्य बनेगा, लेकिन आदरणीय सोनिया गांधी हमारी नेत्री ने 11 मंत्री से इस्तीफा दिलवाया। लालू जी को बोला कि हम सरकार को आपका समर्थन तभी देंगे जब अलग Jharkhand राज्य के लिए आप कंबाइंड बिहार के जब था उससे बिल पास करके आप केंद्र में भेजेंगे। लालू प्रसाद यादव जी ने केंद्र को भेजा अपना बिल पास, और मेरे 11 मंत्री Jharkhand से, उन लोगों ने इस्तीफा दिया और अलग Jharkhand राज्य का मार्ग प्रशस्त हुआ। और विपक्ष में इनका राज्यसभा में इनका कोई नहीं था, वहां पर राज्यसभा में हम लोगों ने पूर्ण समर्थन देकर करके लोकसभा में भी दिया, राज्यसभा में भी समर्थन दिया और हम लोगों ने Jharkhand राज्य बनाने का काम किया।
आएंगे कमाल जी,
ये बात करते हैं कि हमने Jharkhand राज्य का आंदोलन में कहीं दिखे, बता दें कि पूरे Jharkhand राज्य में सिर्फ शिबू सोरेन और कांग्रेस ने अलग Jharkhand राज्य की लड़ाई, हम लोग भी उसमें जेल में गए थे, हम लोग दिख रहे कोई चीज तो रिकॉर्डेड चीज है कि कौन गया कौन नहीं गया।
बोलिए।
हमको भारतीय जनता पार्टी के एक कार्यकर्ता बता दे कि अलग Jharkhand राज्य के आंदोलन में अगर वो जेल गए हो तो हम लोग को मान लेंगे इनको कि आप सही में Jharkhand के अगुआ रहे हैं।
हम्म।
आप ना भ्रष्टाचार की बात कीजिए ना Jharkhand की बात कीजिए। विकास करने के लिए आपको बहुत समय दिया गया था, आप विकास की बात कीजिए कि आप क्या खाका 3 महीना में हमको केंद्र से ला करके दे रहे हैं कि Jharkhand के जनता के बीच आप जाएंगे और Jharkhand के जनता का कुछ तो कर दीजिए, कल कारखाने ला दीजिए।
जी
केंद्र में आपकी इतनी बड़ी बड़ी योजनाएं हैं, अब क्या पैसा हमारे सरकार को दे रहे हैं Jharkhand सरकार को? Implementation of the programme state government का पार्ट है, लेकिन फंड और उसके सारी योजनाएं तो केंद्र सरकार भी दे सकती है, क्यों नहीं दे रही है?
ji जी। हम्म।
इसका मतलब आप Jharkhand के बारे में सौतेला व्यवहार कर रहे हैं। दूसरा, आप इलेक्शन के पॉइंट पे आप आए थे, जो उस बात का मैं जवाब के लिए आपसे समय मांग रहा था।
जी।
हमारा गठबंधन हेमंत सोरेन जी के नेतृत्व में हम लोग तैयार हैं। इलेक्शन आप अगस्त में करा लो, आप सितंबर में करा लो, आप अक्टूबर में करा लो, आप नवंबर करा लो।
हम्म। लेकिन आप ही कह रहे हैं कि हमारा एक रूट मैप, एक ब्लूप्रिंट तैयार है, उसके तहत काम करना है हमें।
मैं पूरी कर लूँ। ये बहुत धर्म कर्म की बात करते हैं भारतीय जनता पार्टी। इलेक्शन कब होना है? हरियाणा का इलेक्शन 30 अक्टूबर के पहले कराना है इलेक्शन, महाराष्ट्र का इलेक्शन 30 अक्टूबर के पहले, उसी के पहले करना है।
जी। हम्म। जी।
इलेक्शन कब होगा? अगर Jharkhand को आपको सम्मिलित करना है इलेक्शन में तो कब होगा इलेक्शन? 30 अक्टूबर से पहले।
हम्म।
हरियाणा में दिवाली पूजा होता है, महाराष्ट्र में गणेश पूजा बहुत अच्छा होता है, दिवाली की पूजा, धनतेरस की पूजा बहुत होती है।
जी
हमारे यहां मां दुर्गा का अनन्य भक्त है यहाँ पे,
जी बिल्कुल, बड़े ही धूमधाम से हमारे यहाँ।
बहुत धूमधाम।
जी।
हमारा छठ पर्व है, हमारा दिवाली पर्व है, हमारा गणेश पूजा आ रहा है, हमारा विश्वकर्मा पूजा आ रहा है।
हम्म। छठ महापर्व। हम्म।
इसका मतलब आपको धर्म कर्म से कोई मतलब नहीं है। यहाँ की जनता को आप पूजा पाठ से भी रोकना चाहते हैं कि आप इलेक्शन को उस टाइम में कराना चाहते हैं जब हमारा सबसे ज्यादा हिंदू समाज का हो, विश्वकर्मा जी तो सबके हैं, हर धर्म के लोग हैं, जो कल कारखाने जो अपने काम करते तो विश्वकर्मा जी का पूजा करते हैं।
हम्म।
तो आप समझ लीजिए कि आप धर्म कर्म करने वाले लोगों को आप उपेक्षित कर रहे हैं और जो मानने वाले धर्म के लोग हैं उनको तंग करने का काम आप कर रहे हैं। इसलिए आप एक तो डर रहे हैं, ठीक बोला अरुण ने कि आप डर रहे हैं कि आप हार जाइएगा चारों का चारों स्टेट।
हम्म।
जम्मू में भी देखिए आज एलजी को पावर दे दिया, एक नया ला करके।
जी।
आप क्या करना चाहते हैं देश को कि जो सत्ता जो पावर चाहिए वो आपके अधीन रहे, आम जनता और जो चुन करके जाएगी सरकार वो अपने स्टेट को नहीं चलाए।
हम्म। हम्म।
यही मानसिकता भारतीय जनता पार्टी को डाउनफॉल में लेके जा रही है। तो मेरा कहना है कि आप बहुत ज्यादा धर्म की बात करते हैं, बहुत हिंदुत्व की बात करते हैं, कम से कम हम लोग का जो पूजा पाठ का समय है उसको तो डिस्टर्ब आम जनता को मत कीजिए।
चलिए बिल्कुल।
ये मेरा मानना है। पार्टी इससे इत्तेफाक नहीं रखती होगी, लेकिन हम पार्टी के कार्यकर्ता होने के नाते अपनी बात को अपने प्लेटफॉर्म पर रखें कि
जी बिल्कुल, आप पार्टी के प्रवक्ता हैं, पार्टी का पॉइंट ऑफ व्यू आपको ही रखना है।
एकदम एकदम।
जी
और इनको यह भी सोचना होगा कितना तत्परता क्यों इलेक्शन में। हमारा ड्यू डेट अभी हमारा 5 जनवरी है, आप कराइए नवंबर दिसंबर में।
चलिए जेएमएम से भी जवाब ले लेते हैं, अरुण जी से बात कर लेते हैं। अरुण जी देखिए, आरोप लगाते हैं, ठीक है, राजनीति में आरोप प्रत्यारोप चलते रहते हैं। पहले ईडी सीबीआई का नाम लेते थे और अब इस बार जब प्रेस कॉन्फ्रेंस जेएमएम के केंद्रीय महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य करते हैं, एक नया नाम जोड़ते हैं ईसीआई। ईसीआई को क्यों घसीट रहे हैं राजनीति में आप लोग?
<clears throat> देखिए, समय से पहले चुनाव कराने का क्या औचित्य है? अगर देखिए ईसीआई अपने कार्यों के वजह से मतलब शक कर सुबह के दायरे में आ जा रही है। अगर वो निष्पक्ष होकर कार्य करते तो अभी आप देख लीजिए, बीजेपी बोले कि जल्दी चुनाव करा दो तो ईसीआई नाचने लगी उनके आदेश पे। तो ये तरीका उचित नहीं है। और अभी हमारे बुजुर्ग हम लोग के ऊपर बोल रहे थे कि हम लोग गलत बयानी करते हैं, झूठ बोलते हैं। अजीत पवार जी के ऊपर तो माननीय प्रधानमंत्री जी ने आरोप लगाया, तो आप बोलिए कि प्रधानमंत्री जी झूठ बोलते हैं।
नहीं, ये सवाल तो मैंने किया, ठीक है।
नहीं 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 किए नहीं, वो बोले कि नहीं हम लोग झूठ बोल। अरे झूठ तो आप बताइए कि आपके प्रधानमंत्री झूठ बोल रहे हैं। बुकलेट जारी करके हेमंत बिस्वा शर्मा के ऊपर आप लोगों ने आरोप लगाया, माननीय प्रधानमंत्री जी ने अशोक चौहान के ऊपर आरोप लगाया, तो आप लोगों ने खुद आरोप लगाया, हम लोग तो आरोप लगाए नहीं। हम लोग अगर आरोप लगाए बोलते हैं कि हवा हवाई बात करते हैं, तो लीजिए हम बिना हवा हवाई के बात बता रहे हैं। Mitra energy limited private limited 19 crore electoral bond खरीदा इन्होंने और 10 करोड़ चंदा बीजेपी को दिया। अब देख लीजिए, 10 करोड़ चंदा बीजेपी अकेले बीजेपी को दिया।
जी
इस कंपनी को 7 साल में 86 करोड़ रुपया घाटा हुआ। इस कंपनी को टैक्स में 126 करोड़ रुपया की छूट मिल गई। 10 करोड़ का चंदा लिए, 126 करोड़ का छूट दे दिए, इलेक्ट्रोल बॉन्ड के मार्फत लिए हैं, प्रूफ है, उसको भी इनकार कर देंगे। Piramal capital housing finance limited 10 crore का चंदा इन्होंने इलेक्ट्रोल बॉन्ड के मार्फत लिया, 16,376 करोड़ रुपया को घाटा उनको हुआ। कंपनी को देखिए, इस कंपनी को भी 5178 करोड़ रुपया का छूट दे दिया इन्होंने। मतलब बहुत लंबी लिस्ट है, oriental south Delhi hotel capital, तो मतलब बहुत लंबी।
चलिए ठीक है, वो तो लिस्ट लंबी है बिल्कुल।
आप भैया चंदा लेते हैं और उन लोगों को माफ करते गए, क्या माफ करते गए? चंदा लेते हैं उसके बाद धंधा देते हैं। तो ये चंदा नहीं है, सीधे सीधे रिश्वतखोरी है, घूस है, भ्रष्टाचार है। अभी आप जब तक सरकार में है तब तक बचे हुए हैं, जिस दिन सरकार से जाएंगे सारा कुकर्म निकल के बाहर आएगी। आप लोगों ने तो प्रभु श्री राम के मंदिर को नहीं छोड़ा। चुल्लू भर की प्री मानसून में प्रभु श्री राम का मुख्य मंदिर से पानी टपकने लगा, जो राम सेतु राम पथ है वो धंस गई। आप बताइए, एक मॉडल के तौर पे आपने पेश किया अयोध्या नगरी को, माननीय प्रधानमंत्री, माननीय मुख्यमंत्री और सारे लोगों ने, और मॉडल के तौर पे पेश करने के बाद वहां का आप देख लीजिए क्या नतीजा हुआ। तो ये लोग किसी को छोड़ने वाले नहीं है, ना भगवान को छोड़ते हैं ना इंसान को छोड़ते हैं।
चलिए जवाब ले लेते हैं।
आप मंदिर के बारे में ही पूछिए कि कैसे पानी टपकने लगा।
जी अरुण जी, बिल्कुल आपने गंभीर सवाल उठाए। चलिए एक जो महत्वपूर्ण सवाल, ये खास करके मेरा सवाल है, News11 Bharat का सवाल है। कमाल जी, प्रभात तारा मैदान में नियुक्ति पत्र का वितरण होता है, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पूरी तरह से अटैकिंग मोड में, ये साफ नजर आ रहा है सबको। एक जो चैलेंज, एक जो चुनौती खास करके अपने विरोधी दल बीजेपी को देते हैं मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की, इसी प्रभात तारा मैदान में मैं तैयार हूं, आ जाएं और विकास के मुद्दे पर बहस कर लें। क्या बीजेपी विकास के मुद्दे पर बहस करने के लिए तैयार है मुख्यमंत्री से?
जब बोले आपका रखें, हम लोग चलेंगे, आपका डिबेट करेंगे कि विकास का और भ्रष्टाचार दोनों पर, ये आपका सवाल था उसके लिए।
हम्म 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 जी
लेकिन मुझको तो अब छोटे भाई हैं दीपू जी, मैं कांग्रेस कहाँ थी अलग राज बनाने में, बार बार चीची के कह रहे हैं।
बताइए बताइए।
आएंगे विनय जी, आएंगे।
सुन लीजिए ना, आपको जब होगा, आपने तो हमेशा कांग्रेस पार्टी जब चाहती तो कब का अलग राज, लेकिन यहाँ के आंदोलन को आपने तोड़ने का काम किया और तथाकथित आपका Jharkhand नामधारी लोगों ने आंदोलन को बेचने का काम किया आपके सामने, ये सच्चाई है।
हम्म हम्म
और हम लोगों ने आपका अलग राज बनाया। अटल जी हम लोग का एनडीए का कह सकते थे कि भाजपा ने कहा था हमारा पूर्ण बहुमत नहीं, लेकिन अटल जी ने कहा कि नहीं, मैं Jharkhand ही नहीं हिंदुस्तान के 3 राज्यों को हम अलग राज्य का दर्जा देंगे। हमने उत्तराखंड, छत्तीसगढ़ और Jharkhand को हमने अलग राज्य बनाया और इसको संवारने का काम किया। लेकिन जब जब भी आप सरकार में आए Jharkhand में, महागठबंधन का या यूपीए के लोग, आपने यहाँ काम को पीछे रखने का काम किया।
हम्म हम्म
सिर्फ भ्रष्टाचार आपकी सरकार है, काहे नहीं हम लोग भ्रष्टाचारी है तो जांच कराकर जेल में बंद करवा दीजिए।
हम्म।
तो बोलने से, खाली आरोप लगाने से,
इसीलिए एक आदमी को आपने गवर्नर बना के भेज दिया कि उन पे कोई तय नहीं हो।
सुन लीजिए ना, ये आपका आरोप आपका उनके प्रति बार बार उठाते हैं, ये बेबुनियाद है। हमारे माननीय बाबूलाल जी मुख्यमंत्री,
लेकिन कमाल जी, मैं इसमें एक जोड़ना चाहूंगा कुछ है कि रघुवर दास का कार्यकाल जब था, तत्कालीन 5 मंत्रियों पर आरोप लगे हुए हैं और उनको लेकर जांच की भी बात चल रही है।
जांच चल रही है।
जी
जांच चल रही है कि जांच करें, जांच तो आपका करवा रहे हैं।
जी
अगर जो दोषी है तो उनके प्रति दोष आपका साबित होगा, वो भी कानून से ऊपर नहीं, मैं तो कह रहा हूं बार बार, लेकिन वो आपका दोष, ये आपको याद है मेरे यहाँ नेता आपका माननीय लाल कृष्ण आडवाणी जी, सिर्फ आपको याद होगा कि हवाला में सिर्फ डायरी में नाम आया था, माननीय आडवाणी जी ने कहा, जबकि अटल जी वगैरह सारे लोगों ने कहा था कि आडवाणी जी आपका कोई ये नहीं है, बोले कि नहीं, जब तक मैं मुक्त नहीं होता हूं तब तक न पार्टी के कोई आपका पद स्वीकार करूंगा और न मैं चुनाव लड़ूंगा।
जी हम्म हम्म जी बिल्कुल। हम्म
ये तो साबित करके दिखाए, आपके प्रति उंगली उठती है तो आप तो अलग करके इतना तो भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार, सोनिया जी बेल पर हैं, राहुल जी बेल पर हैं, क्या बोले मैं? आरोप सिद्ध नहीं है, आरोप सिद्ध हो जाएगा तब मैं कह सकता हूं, लेकिन अगर हमारे नेता पर भी तो आरोप है, कोई बेल में है तो बताइए। हमारा तीन तीन मुख्यमंत्री Jharkhand में थे, माननीय बाबूलाल जी थे, माननीय अर्जुन मुंडा जी थे, माननीय रघुवर दास जी। सिर्फ आपका आरोप लगाने से नहीं ना सिद्ध हो जाएगा भाई, उसको तो साबित करना पड़ेगा।
बिल्कुल बिल्कुल आएंगे।
कानून से ऊपर नहीं है, कानून अगर ये है तो पकड़ के आपकी सरकार है, आप काहे नहीं जांच करवाए
बिल्कुल कमाल खान जी, सिर्फ आरोप लगाने से सब कुछ साबित नहीं हो जाता है।
तब।
खैर ये न्यायालय का मैटर है, ये न्यायालय डिसाइड करेगी कि कौन भ्रष्टाचारी।
अब रहा सवाल की तीसरी, नहीं एक मिनट हमको समय दिया जाए।
आएंगे बिल्कुल कमाल जी, वक्त एक जी जी
ये बार बार आपका मेरे पार्टी के ऊपर आरोप लगा रहे हैं कि हम जल्दी चुनाव करवाना चाह रहे हैं। हम कहाँ हैं भाई?
हम्म
चुनाव आयोग Jharkhand में है, सुन लीजिए, Jharkhand का चुनाव आयोग है, सरकार इनकी है, नियुक्त इन्होंने किया है, केंद्र से आपका पर्यवेक्षक लोग आए, रिपोर्ट डीएम डीसी आपका बैठकर चुनाव आयोग ये किए हैं, ये करेंगे फैसला।
हम्म हम्म
हम तो कह रहे हैं कि अक्टूबर में चुनाव हो या नवंबर या दिसंबर में चुनाव हो, और एक महीना दो महीना फर्क क्या है, लेकिन हमको हड़बड़ी नहीं है।
आएंगे विनय जी। हम्म हम्म
लेकिन ये आरोप बेबुनियाद है, झूठा और भ्रम पैदा करने के लिए Jharkhand की जनता को है।
चलिए, हड़बड़ी नहीं है बीजेपी को। और चलिए, कमाल खान जी ने यह कह दिया कि बीजेपी को हड़बड़ी नहीं है, बीजेपी का नहीं कहना है कि जल्दी हो या बाद में हो, इससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है, यह चुनाव आयोग डिसाइड करेगा।
ये चुनाव आयोग है, ऑटोनोमस बेटी होती है, चुनाव आयोग का है।
बिल्कुल केंद्रीय चुनाव आयोग का यह फैसला होगा कि चुनाव कब होना है। तो आज चर्चा हो रही है कि किसकी कितनी तैयारी है, आरोप प्रत्यारोप लग रहे हैं। बीजेपी पर आरोप ये लग रहा है कि बीजेपी चाहती है कि जल्दी चुनाव हो, हालांकि उसका जवाब कमाल खान साहब ने दिया और कई गंभीर आरोप भी लगे। हम विनय सिन्हा दीपू जी का रुख करेंगे। विनय जी, समय की पाबंदी है जी, बिल्कुल कम शब्दों में अपने जवाब को।
बहुत छोटे में मैं बोलूं, मोदी जी आदरणीय प्रधानमंत्री, इनके प्रधानमंत्री, हम सबों के प्रधानमंत्री, मोदी जी ने अपने बैठक बुलाई अपने ग्रुप का, और पूरे चुनाव पे चर्चा हुई।
जी
उसके तीसरे दिन से इलेक्शन कमीशन फास्ट हो गया Jharkhand के मामले में, इसको किस तरह से आम जनता लेगी Jharkhand के।
जी
अब इसके बाद हम मेरे पास बोलने को कुछ नहीं है, एक ही है।
ये आपका क्लोजिंग स्टेटमेंट है जी।
दूसरा, जितने ही आरोप लगाए वो बेल पे वो बेल पे, अरे साहब आपकी सरकार है, आप गलत सलत बयानबाजी, गलत सलत, आप आदरणीय हेमंत सोरेन जी पे भी तो बिना तथ्य का आपने बहुत सारे आरोप लगा के कर दिया और उनको एन केन प्रकरण जेल में भी डाल दिया। इस बात को आम जनता भी समझ रही है। तो इसका मतलब क्या है?
जी
आप समझिए कि आपके साथ सत्ता में जो आपके पक्ष में नहीं है उसको आप किसी ना किसी बहाने जेल में डालेंगे, बस।
जी। चलिए, तो आपने आरोप लगा दिया कि किसी तरह से, खास करके बीजेपी पर आपका कहना यह है कि किसी ना किसी तरह से सत्ता में वो आना चाहते हैं, ये आप लगातार कह रहे हैं। चलिए ठीक है, और कांग्रेस ये बात को हमेशा से कहती आई है, खास करके 2014 के बाद से। हम रुख करेंगे जेएमएम का, अरुण वर्मा जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आखिरी क्लोजिंग स्टेटमेंट, चुनाव की तैयारी कितनी है और बीजेपी के खिलाफ लड़ने के लिए आपके कितने अस्त्र तैयार हैं?
देखिए, चुनाव बोले ना, ये लोग समय समय में चुनाव की तैयारी करते हैं। हम लोग हमेशा हमेशा जनता की सेवा में तत्पर रहते हैं, तो इसलिए हम लोगों को चुनाव की तैयारी करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जब जो हम लोग हमेशा अब हम लोग की सरकार ही जनता के दरबार में 5 साल है, आप देख रहे हैं, मंत्री, मुख्यमंत्री, विधायक, सांसद, जो भी हम लोगों के नेता कार्यकर्ता भी जाके सब वहाँ पे लोगों की सेवा करते हैं, वहाँ पे मदद करते हैं लोगों को।
जी
आप देखिए, अब ये हम लोगों के ऊपर लगा के आरोप चले जाएंगे तो भी अच्छा बात नहीं, बोल दिए बेल में है। मोदी जी की सरकार में 28 मंत्री, केंद्रीय मंत्री, आपराधिक मामला उन लोगों के ऊपर दर्ज है और 19 पर हत्या का प्रयास, महिलाओं के साथ खिलाफ अपराध और नफरत फैलाने जैसे भाषण का भी आरोप है वो, हाँ, बीजेपी सरकार में।
जी, कम शब्दों में। जी जी जी, एनडीए में। जी
अब बताइए, 19 लोग उनके मंत्रिमंडल में, मोदी जी के मंत्रिमंडल में बेल में है, वो इन लोगों को नहीं दिखता। देखिए, आरोप लगाना ये क्या करते हैं ना, हम लोग छत्तीसगढ़ चुनाव में भी देखें, महादेव ऐप घोटाला, महादेव ऐप घोटाला, महादेव के नाम में भी घोटाला, इतना मोदी जी गाना गा दिए छत्तीसगढ़ में जाके कि वहां के पब्लिक को भी लगने लगा कि सही में घोटाला हो गया।
जी
तो क्या हुआ चुनाव में? चुनाव में पब्लिक ने भूपेश बघेल जी को हरवा दिया, पर चुनाव जैसे समाप्त हुई, काउंटिंग भी नहीं हुआ, और गवाह पलट गया।
जी
वहां पे गवाह ने कह दिया कि हमने भूपेश बघेल जी का नाम नहीं लिया, पर आप तो अपने मकसद में कामयाब हो गए, बदनाम करके आप वोट लेने का जो आपका मतलब था उसमें तो आप सफल हो गए।
जी।
वही प्रयास अभी इन लोगों को Jharkhand में चल रहा है। इससे पहले भी इन लोगों को देखिए, कभी 2G घोटाला, कभी 3G घोटाला, बिल्कुल लड़ेंगे।
तो इन तमाम आरोपों के खिलाफ लड़ने के लिए जेएमएम तैयार है।
और प्रोपगंडा का हम लोग अब हम लोग समझने लगे हैं, और सारा प्रोपगंडा का जवाब
चलिए बिल्कुल अरुण जी, आपने,
जेएमएम नहीं, पूरा गठबंधन साथ मिलकर
हम।
चलिए बिल्कुल गठबंधन तैयार है पूरा, ठीक है।
तैयार है।
और एक आखिरी जवाब हम ले लेते हैं कमाल खान जी से, बीजेपी से कमाल खान जी हमारे साथ। जो आरोप आप पर लगे, जो सवालों के जवाब आपने दिए बेहद महत्वपूर्ण थे। क्या बीजेपी आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर पूरी तरह तैयार है?
एकदम निश्चित रूप से। आज चुनाव हो आज तैयार हैं, कल चुनाव हो कल तैयार हैं, समय पर चुनाव हो उसके लिए तैयार हैं। और ये हम न चुनाव आयोग पर कोई दबाव बनाए हैं, न राज्य में ये है नहीं।
ये सवाल तो हमने कभी पूछा ही नहीं कमाल जी।
इन लोगों ने बार बार कह रहे हैं चुनाव आयोग किसी भी राज्य में या केंद्र में 6 महीना आपका कराने के लिए स्वतंत्र रहती है।
चलिए बिल्कुल,
वो उसके ऊपर है।
चलो
आपका डीसी है, आपका यह तो
बस हम लोग का मानना ही था कमाल भैया कि हम लोग छठ में बहुत बड़ा पर्व है, दशहरा हमारा बहुत आस्था का है,
चलिए ठीक है, आस्था का भी विषय है तो त्योहारों का भी हवाला दिया जा रहा है।
जब चुनाव हो भारतीय जनता पार्टी तैयार है,
तो
महापर्व छठ को
जब चुनाव हो
हम हमारे साथ जेएमएम, कांग्रेस
महापर्व की तरह।
जब हो।
और बीजेपी के प्रवक्ता जुड़े। आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर कितनी तैयारी है उन्होंने कहा। हालांकि कहना तो सबका है कि हम पूरी तरह से तैयार हैं, विधानसभा चुनाव समय पर हो समय पूर्व हो, हम तैयार हैं। हमारे साथ हमारा पैनल जुड़ा था, एक बार फिर हम उनसे रूबरू करा दें। हमारे साथ कमाल खान जी बीजेपी से जुड़े हुए थे, आपका बहुत धन्यवाद News11 Bharat को समय देने के लिए। विनय सिन्हा दीपू जी हमारे साथ कांग्रेस से जुड़े हुए थे, आपका विनय जी बहुत धन्यवाद। और अरुण वर्मा जी हमारे साथ जेएमएम से जुड़े हुए थे, अरुण जी आपका बहुत धन्यवाद News11 Bharat को समय देने के लिए। तो आज के इस पूरे चर्चा का विषय था कि कौन कितना तैयार है। हालांकि तैयारियां धीरे धीरे चल रही है, लेकिन सब ये कह भी रहे हैं कि हम पूरी तरह से तैयार हैं। अब कोई चाहता है कि समय पर चुनाव हो, हवाला त्योहारों का दिया जा रहा है। कोई कह रहा है कि चलिए हम तैयार हैं, समय पर चुनाव हो ना हो हम तैयार हैं, हम अगर आज चुनाव हो कल चुनाव हो पूरी तरह से तैयार। अब देखना यह है कि आने वाले 2 से 3 महीनों में राजनीतिक पार्टियों की ओर से क्या कुछ एक्शन लिया जाता है, राजनीतिक पार्टियां चुनाव प्रचार को लेकर क्या कुछ करती हैं, खैर ये तो वक्त बताएगा। लेकिन आने वाला 3 महीना Jharkhand की राजनीति के लिए बेहद दिलचस्प होने वाला है। आज के इस पेशकश में फिलहाल इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत, देखते रहिए News11 Bharat. नमस्कार।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकॉन। News11 Bharat, सच है तो दिखेगा।